मैच नंबर तीस, राजस्थान वर्सेस कोलकाता। बहुत ही बड़ा गेम ये होने वाला है। दोस्तों, टॉस की तैयारी हो चुकी है। सैमसंग ने सिक्का उछाला और गिरा कोलकाता के पक्ष में। कोलकाता ने बॉलिंग चुनी, सभी तैयार, राजस्थान बैटिंग के लिए तैयार। पडिक्कल और जॉस बटलर ने हमेशा की तरह ओपनिंग की। बता दूं आपको कि पडिक्कल 24 रन बनाकर ही आउट हो गए, लेकिन जॉस बटलर लगातार बहुत ही धमाकेदार पारी खेलते हुए बहुत ही अच्छी शॉट लगाया। साथ में सैमसंग ने भी उनका साथ दिया और जिसकी बदौलत कह सकते हैं कि जॉस बटलर ने 103 रन लगाए बोर्ड पे, पाँच छक्के नौ चौके शामिल थे। अंत में जिम्मेदारी पहुंची हेटमायर के पास, 26 रन बनाए उन्होंने और 217 रनों का लक्ष्य, एक विशाल स्कोर खड़ा किया कोलकाता के सामने, जो कि अच्छी बॉलिंग के लिए जानी जाती है टीम उनके खिलाफ। उसके बाद बैटिंग करने आए फिंच और नारायण। नारायण जल्दी आउट हो गए, एक रन भी नहीं बना पाए। उसके बाद फिंच ने अच्छी बैटिंग की श्रेयस अय्यर के साथ, दोनों की साझेदारी काफ़ी अच्छी रही, काफ़ी अच्छे अच्छे शॉट भी लगे, ऐसा लगा कि मैच आसानी से जीत लिया जाएगा। लेकिन एक रुकावट फिर से आने लगी और एक कह सकते हैं कि अर्धशतक लगाने के बाद फिंच आउट हो गए। फिंच जो ये शॉट लगा करके आउट हो गए। उसके बाद श्रेयस अय्यर और कह सकते हैं कि नीतीश राणा कोशिश करने लगे लेकिन नहीं हो पाया। रसल को जबर एक बेहतरीन बॉलिंग ने अश्विन ने बोल्ड किया, एक बहुत ही अच्छी विकेट लेते हुए। और उसके बाद जिम्मेदारी चहल के पास। चहल ने कह सकते हैं कि हैट्रिक पर थे, उन्होंने एक ओवर में चार विकेट लिए। हैट्रिक के साथ उन्होंने मैच का पूरा रुख ही बदल दिया। लेकिन अंत में उमेश यादव ने कुछ शॉट लगाए, लेकिन उसके बाद बावजूद जीत नहीं पाई और सात रनों से राजस्थान ने कोलकाता को हरा दिया। और बेहतरीन बॉलिंग के लिए कह सकते हैं कि युजवेंद्र चहल को मैन ऑफ द मैच दिया गया, क्योंकि उन्होंने चार ओवर में पाँच विकेट लिए। बहुत ही अच्छी।